नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और MBA/MMS की बात करें तो FINAL MERIT LIST की आपको ने देखी होगी, अवेलेबल है। उसका थोड़ा सा ANALYSIS करेंगे पिछले साल और इस साल के डेटा और प्रोविजनल और merit list, FINAL MERIT LIST में भी क्या फ़र्क है, थोड़ा सा ANALYSIS करने की कोशिश करेंगे। अभी तक आपका सीट मैट्रिक्स नहीं आया है, इंडिविजुअल लिंक भी अभी पोर्टल पे नहीं है फिलहाल। लेकिन चलिए ये दो आपके लिए FINAL MERIT LIST तो आखिरकार एक दिन के बाद आ गई है, आप देख सकते हो, आपने देखी भी होगी, बहुत देर हो चुका है, आने आ गई है। और यहाँ पर अभी भी आपको इंडिविजुअल लिंक नहीं दी, हालांकि यहाँ पर आप पूरा डेटा रेफर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे डाउनलोड करने के बाद आप सेम उसी प्रकार की पीडीएफ है जहाँ पे आपने PROVISIONAL MERIT LIST रेफर की थी, आप वहाँ से आपका स्टेट जनरल मेरिट नंबर और कैटेगरी की स्टेटस और उनके मेरिट नंबर भी रेफ़र कर सकते हो और आप जान सकते हो कि थोड़ा सा या फिर कितना ज़्यादा फ़र्क आपके मेरिट नंबर पे आया। और यह फाइनल है, इसके बेसिस पर ही एडमिशन सिस्टम आगे जाएगी। और उसके बाद ऑल इंडिया का भी सेम है, PROVISIONAL MERIT LIST जैसा था उसी प्रकार का फाइनल भी है, सिर्फ उसमें नए स्टूडेंट कुछ ऐड हुए होंगे, बाकी कुछ बदलाव इसमें नहीं है। अब थोड़ी सी बात करेंगे प्रोविजनल और FINAL MERIT LIST में क्या अंतर है, कितने स्टूडेंट्स ऐड हुए। अगर PROVISIONAL MERIT LIST की बात करें और महाराष्ट्र स्टूडेंट की बात करें तो forty six thousand five hundred and ten student थे प्रोविजनल में, तो फाइनल में forty six thousand six hundred and thirty eight student, तो थोड़े से स्टूडेंट ज़रूर आपने देखा होगी बड़े, और इसकी वजह से फिर आपका मेरिट नंबर में भी बढ़ोतरी हुई होगी। जनरली आपको पता है कि PROVISIONAL MERIT LIST के बाद ग्रीवेंस पीरियड होता है और उसमें कई सारे स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं, उनके ग्रीवेंसेस को अप्रूव किया जाता है और फिर उनको FINAL MERIT LIST में शामिल किया जाता है। FINAL MERIT LIST ही एडमिशन का बेस है और उसके बेसिस पर ही एडमिशन सिस्टम आगे होती है पूरी। तो उसे एक फुल प्रूफ बनाने के लिए पहले PROVISIONAL MERIT LIST इशू करते हैं और उसके बाद उसमें कुछ गलतियां हैं तो उसे सुधार कर एक बार FINAL MERIT LIST बनाई जाती है ताकि एक बेस तैयार हो और उसके आधार पर फिर एडमिशन सिस्टम आगे जाए। और उसके वजह से फिर ग्रीवेंस पीरियड में जो स्टूडेंट्स आते हैं वो FINAL MERIT LIST में ऐड होते हैं, PROVISIONAL MERIT LIST का आप कोई काम नहीं होता है। अगर ऑल इंडिया की बात करें तो fifty thousand six hundred and thirty three students PROVISIONAL MERIT LIST में थे, fifty thousand seven hundred eighty six students फिर अब FINAL MERIT LIST में हो गए। थोड़े से स्टूडेंट यहाँ पर भी आपने होगा देखा होगा कि थोड़े से बढ़ गए हैं। अब बात करेंगे पिछले साल की मेरिट लिस्ट और इस साल की मेरिट लिस्ट। आप लोग तो कट ऑफ पिछला देखकर ही कॉलेजेस के लिए ऑप्शन फॉर्म भरोगे, तो थोड़ा सा आपको अंदाज़ा हो जाए कैटेगरी वाइज कि कितने लोग थे पिछले साल और उसकी वजह से कितना मेरिट गया है, इस साल कितने लोग हैं, फिर उसके अनुसार मेरिट की यहाँ तक जा सकता है अगर ट्रेंड वैसा ही रहा तो। तो चलिए देखेंगे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करें तो पिछले साल forty two thousand nine hundred seventy eight student थे, इस साल forty six thousand four hundred thirty eight student है। आप यहाँ पर डिफरेंस देख सकते हो। उसके बाद एससी स्टूडेंट्स की बात करें तो seven thousand one hundred thirty two, के अगेंस्ट 7110 स्टूडेंट्स इस बार मेरिट लिस्ट में शामिल है। पिछले साल एसटी के 751 स्टूडेंट थे, इस बार तकरीबन उतने ही स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में शामिल है। ओबीसी की बात करेंगे तो 11,310 स्टूडेंट्स के अगेंस्ट में 12,153 स्टूडेंट्स इस बार मेरिट लिस्ट में शामिल हो चुके हैं। डीटीवीजे की बात करें तो 720 के अगेंस्ट 851 स्टूडेंट्स अवेलेबल है मेरिट लिस्ट में। एनटीबी की बात करें तो 1076 के अगेंस्ट 1165 स्टूडेंट्स अभी मेरिट लिस्ट में शामिल है। एन टी टू की बात करें तो one thousand forty six four four hundred seventy six के अगेंस्ट तकरीबन 1500 स्टूडेंट्स अब इस बार मेरिट लिस्ट में शामिल हो चुके हैं, उससे ज़्यादा 1523। और अगर एन टी डी की बात करें तो 801 के अगेंस्ट में 980 स्टूडेंट्स अभी मेरिट लिस्ट में शामिल है। तो उसको उससे थोड़ा सा आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि आखिरकार कितने स्टूडेंट्स कैटेगरी के है और उसकी फिर बेसिस पे आप सीधा सीधा कौन से कॉलेज आपको मिल सकता है और फिर उसके आधार पर आप फिर जाओगे ऑप्शन फॉर्म भरने के लिए, तो आपको थोड़ा सा इजी हो जाए, इसलिए मैंने ये ANALYSIS या फिर जो डेटा है आपको देने की कोशिश की। तो रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जैसे ही सीट मैट्रिक्स आएगा हम उस पर चर्चा कर, करेंगे।